नमिश्कार मेरचा सिंग और आप देख रहे हैं सीन्यूज भारत वित्तमंत्री निर्मला सीता रमण ने मंगलबार को चालू वित्तवर्ष दोहजार चौबिस पच्चिस के लिए पूर्ण बजट पेश किया ये उनका लगातार साथमा बजट रहा सीता रमण ने लोग सभा में बजट पेश करते हुए कहा कि भारत के लोगों ने नरेंद्र मोदी नीच सरकार में एक बार फिर विश्वास दिखाया और उसे तीसे कारिकाल के लिए फिर से चुना है मैं सीता रमण ने आगे कहा कि जहां वैश्विक अर्थेविवस्था अभी नीतिगत अनिश्रतता की चपेट में है ऐसे में भारत की आर्थिक वरधी जारी है यानि कि कुल मिला कर देखा जाए तो सरकार ने एक बार फिर अपनी बढ़ाई करती है और बतानी की कोशिश ही है कि सरकार प्रत्येक वरग के लिए काम कर रही है लेकिन हर बार की तरह इस बारवी मोधी सरकार के आम बजट पर विपक्ष अपने बाड़ों के साथ कूत पड़ा है किसी ने कहा कि सरकार के दावों की पोल खुल गई तो किसी ने कहा कि सरकार ने लोगों को जनता को जुनजुना थमा दिया तो चलिए सरकार की वजटवर विपक्ष ने कैसे दागे सियासी बम जानते हैं इस रिपोर्ट में केंद्री वजट में बिहार को 26,000 करोण रुपए देने का एलान किया गया है इस पर बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री और राजत की सांसर राबडी देवी ने प्रतिक्रिया दी है उन्होंने कहा राजय में हत्या और चोरी हो रही है मज़ूरों को उनकी मज़दूरी नहीं मिल रही है यिवाओं को नौकरिया नहीं मिल रही है और किसानों की समस्या अभी भी बरकरार है बिहार को 26,000 करोन रुपए आवंटित करना बिहार को जुझना देने के समान है मैं केंद्री बजट पर समाजवादी पार्टी के प्रमुक अखलेश यादों ने कहा सरकार बचानी है तो अच्छी बात है कि बिहार और आंद्रप्रदेश को विशेश योजनाओं से जोड़ा गया है उन्होंने पिछले दस वर्षों में बेरोजगारी बढ़ा दी है इसके लाबा केंद्रे बजट पर उत्रप्रदेश कॉंग्रस अध्धक्ष अजयराय ने भी प्रतिक्रिया दी और कहा अगर मुख्य बातें सामने आ गई तो सरकार की पोल खुल जाएगी सरकार गलत है और दिखावा कर रही है इस बजट में कुछ भी नहीं है और ये केवल गुमराह कंड़ी बाला है बात मद्रदेश की करे तो कॉंग्रस अध्धक्ष जीतू पटवारी ने कहा मोदी सरकार का पुराना इतिहास बताता है कि ये दो करोड रोजगार के वादे के साथ सक्ता में आई थी चार करोड रोजगार यानि दो गुना जूट डबल इंजन की नरेंदर मोदी की सरकार यानि डबल जूट साथी साथ बश्यम बंगाल के टीमसी सांसर्थ कीर्थी आजाद ने कहा विश्रे दस वर्षों से कोई उम्मीद नहीं हम सर्फ नारे सुनते रहे आज भी जुमले ही होगे इस सरकार से कोई उम्मीद नहीं है, ना तो उन्हें सरकार चलानी आती है और ना ही उन्हें लोगों के दुख दड़ से कोई मतलब है. विए बोलते बहुत कुछ हैं, लेकिन किसानों के लिए उन्होंने किया क्या? किसानों के लिए तीन कानून लाए गए जिसे वापस लेना चाहिए इसके अलावा कॉंग्रेस सांसर सुशित हरूर ते इस बजट को जबरदस्त बजट बताया उन्होंने कहा मैंने आम आदमी के सामने आने वाले मुद्दों के बारे में कुछ भी नहीं सुना मन्रेगा का कोई जिक्र नहीं किया गया आम व्यक्ति की आये में सुधार के लिए उठाए गए कदमों का अपर्याप्त उल्लेक किया गया है जब बात गंभीर आये असमानता की की आती है तो सरकार की ओर से हमें बहुत कम देखने को मिलता है वही सपासांसर टिंबल यादों ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा महिलाओं की सुरक्षा को लेकर होना चाहिए था बजट में कुछ भी नहीं है किचन का ध्यान नहीं रखा गया है क्योंकि सरकार महंगाई के बारे में कोई कदम नहीं उठाना चाह रही है वही राहूल गांधी की भी इस बजट पर प्रतिक्रिया सामने आई है उन्होंने इस बजट को कुड़ से बचाओ करार दिया है अब देखा जाए तो विपक्ष हर बार की तरह इस बार भी बजट को कुड़ा बता रहा है हाला की भाजपा की सहयोगी पार्टियां इस बजट से काफी खुश नज़र आ रहे है हाला की अभी कई और बड़े नेताओं की प्रतिक्रिया का इंतजार है क्योंकि उनकी प्रतिक्रिया इस बजट को नई देशा और मोड दे सकती है फिलाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहे है सीन्यूस भारत हर खबर आपके साथ आपके हाथ